फिर एक बार इतिहास की धारा को मोरने के लिए नया इतिहास बनाने के लिए गांधी मौदान में लाखों की तादाब में पहुँची बिहार की संगर्शिल जनता आप सबको नवशकार आदाब जैभीम लाल सलाम पचास सल पहले इस गांधी मैदान से नारा बुलंद हुआ था भावी इतिहास हमारा है आज फिर एक बार ये कहने के लिए हम यहाँ पोँचे हैं लोक्तंत्र संबिधान देश बचाने का नारा है भावी इतिहास हमारा है ये अलान करने के लिए हम यहाँ पोँचे हैं हम यह कहने के लिए आए है पत्ना और दिल्ली की सरकारों से सिंगासन खाली करो जन्ता आने लगी है बिहार की जन्ता लड़ेगी ताना शाही हारेगी साथियों देश में पिछले 10 साल से जो पार्टी पूरे हिंदुस्तान को टबा कर रही है बरबाद कर रही है उसके नाम में तो जन्ता है बात ये जन्ता पार्टी लेकिन जन्ता से कोई लेना-देना उसका नहीं है उसका अगर लेना देना है तो सिर्फ और सिर्फ सत्ता सत्ता के लालच सत्ता के हंकार उसके रग रग में है उस पार्टी के उस पार्टी का अगर कोई काम है तो वो काम है बुल्डोजर से हिंदुस्तान के लोक्तंत्र को बिपक्ष को जंता को उनके रोजी रोटी जल जंगल जमीन के हक को पूरे देश को देश की अर्थ रवस्था को रौप देना मैं तो कहता हूँ कि भारती जंता पार्टी को अपना चुलाओ चिन बदल करके उस कमल की जगा पर बुल्डजर रख लेना चाहिए और हम यह एलान करने के लिए आए है यह बुल्डजर राज नहीं चलेगा बुल्डजर से आजादी के लिए अवाम की आवाज को बुलंद करने के लिए हम यह आए है किसान डिल्ली की सीमा पर MSP की मान को लेकर आना चाहते हैं और यह सरकार जो हदानी अमबानी के आगे खुद कालिन बन करके बिच जाती है अभी अमबानी के बेटे की शादी का नजारा हम देख रहे हैं लेकिन जब किसान आना चाहते हैं दिल्ली में तो सड़क पर बैरिकेड लगते हैं किल ठोक दिये जाते हैं गटीले तार बिच्छा दिये जाते हैं गोली चलती है किसान शहीद हो जाते हैं कि यह सरकार यह कहती है कि हम दुनिया में विश्व गुरू बनेंगे गाजा के बच्चों को बचाने के लिए कि इनके मुझ से एक शब्दे निकलता है लेकिन हिंदुस्तान के परह लिखे नाजवालों को देश के अंदर जिनको मौकरी मिलनी चाहिए उनकी जान को खत्रे में डाल करके उनको इसराइल भेजने की साजिश यह सरकार रच रही है हर्याना उत्तर पदेश के बाद हो सकता है बिहार में भी आपनितीश जिये काम करना शुरू कर दे अभी आठ मार्च का दीन आएगा अंतराश्टिय महिला दिवास है महिला सशक्तिकरन की बहुत बड़ी बड़ी बात होगी लेकिन हिंदुस्तान में हमने कभी नहीं देखा था कि किसी पार्टी का ये काम बन जाए कि तमाम बलातकारियों को संग्रक्षन देना उनको को साम देना उनको सम्मानित करना चाहे बिल्किस बानों के बलातकारी हो या चाहे मनिपूर में महिलाओ के उपर अत्तचार करने बाले उनको संग्रक्षन देने का काम यह आर्पार की लड़ाई है और इस चुनाओं में बिहार ने एक बार ठान लिया जैसे अब रसाथियों में कहा कि 40 के 40 सितों पर महागडबंधन की जीत का पूरा जंडा होगे गार देंगे तो निश्चित तो पर दिल्ली से इस सरकार का सफाया होगा शाथियों बिहार में एक एजंडा बन रहा था पूरे बिहार में आपने देखा 2020 के विधान सबाचुनाओं में जब हम लोगों ने कहा कि बिहार के नौजवानों को पक्की नौकरी मिलेगी तो उस समय नितिश जी मजाग पुड़ा रहे थे लेकिन इस बार जब नितिश जी इस तरफ आये थे कुछ समय के लिए जब हम लोगों को मौका मिला तो आपने देखा कि बिहार के अंदर ना सिर्फ जातिये जंगनला हुई बलकि सामा जी का अथिक सरलेक्षन हुआ पूरे आरक्षन का विस्तार हुआ पक्की नौकरी की मुहीम शुरू हुई और पूरे बिहार में बात यहां पहुँच गई कि नितिश जी करीब 20 साल से विकास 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 कह रहे है लेकिन उस विकास के चिराग चले वहाँ गरीबी का घना अंधेरा है पूरे बिहार के दो तिहाई लोग दस अजार से कम आमदानी पर किसी तरह जीते है तो नितिश जी नहीं उस समय कहा था कि दो लाख करीब एक लाख परिवार को हम दो लाख रुपए देंगे नितिश जी उस तरब चले गए लेकिन बिहार के गरीबों से हम कहेंगे गिन गिन करके वो दो लाख रुपए उन से लेना है और ये जो साजिश चल रही है कि आयता प्रमान पत्र अब नहीं दिया जाएगा ना रहेगा बास ना बजेगी बासरी ये जो धोखा बिहार के गरीबों के साथ साजिश चल रही है इस साजिश को हमें रोकना है तो साथियों बिहार जो बदलने लगा था बिहार और देश को बदलने के लिए आज जो हम इस पूरे मैदान में देख रहे हैं लाल और हरा जंडा लाल और हरे जंडे की ये एकता ये दावेदारी ये लाल और हरे जंडे की एकता और दावेदारी से ही बिहार बदलेगा और हिंदुस्तान में लोक्तेंटर और संबिधान सुरक्षित रहेगा आज हमारे सामने ये रास्ता है और इसी रास्ते को रोकने के लिए इसी रास्ते को रोकने के लिए फिर निटीश जी को उस तरफ ले जाया गया हमने तो देखा था CBI का इस्तेमाल हमने देखा था ED का इस्तेमाल हमने देखा था Income Tax का इस्तेमाल इस बार हमने देखा कि भारत रत्न का इस्तेमाल भी इस देश में राजनीत करने के लिए सत्ता को साधने के लिए हो सकता है हमने देखा कभी चरण सिंग को दे करके वो किसानों पर गोली बरसते हैं कभी स्वामिलाथन जी को भारत करत्नों दे करके स्वामिलाथन आयोग की उसको लागू करने की मांग करने वाले किसानों पर गोली चलती है, कभी करपुरी जी को, करपुरी जी जो राज़ितिक बंदियों को निहा कर रहे थे अपने समय में बिहार के अंदर, पूरे बिहार में आरक्षन की बात कर रहे थे, शिक्षा के विस्तार की बात कर रहे थे, आज करपुरी जी को सम्मान देने के नाम पर आज के बिहार में हम देख रहे हैं कहीं बिधायकों को तोड़ा जा रहा है खरीदा जा रहा है और जिनको तोड़ना संभब नहीं है ड़ाना संभब नहीं है खरीदना संभब नहीं है माले के जुजारू नौजवान बिधायत मलच बंजिल की तरह बिधायत उनको फर्जी मुकदमा में फसा करके उनकी सदस्टा सवात करने की साजिश चल रही है इस साजिश के खिलाब पूरी एक्ता चाहिए पूरा संघर्श चाहिए मुझे पूरा भरुसा है कि आज ये जुमा गांधी मैदान का ये नजरा है ये सिर्व बिहार के लिए नहीं है ये पूरे देश के लिए है ये इंडिया गडवंधन जिसके बारे में ये बोलने लगे थे कि बिहार से बात चली थी और निटीष जी मेजवानी कर रहे थे पहली बैठक की आप तो निटीष जी चले आए तब इंडिया का क्या बचा हम ये बताने के लिए आए है कि किसी एक नेता के इधर उधर होने से किसी एक सरकार को दखल कर लेने से कुछ बिधा को गो तोर लेने से कोई फरक नहीं पड़ता जनता है जवईन पर और बिहार है लड़ने वाला पुदेश तो बिहार की जनता लड़ेगी ताना शाही हारेगी इसी के साथ आप तबाम साथियों को हमने देखा कि रात में काफी बारिश हुई हमारे लोगों को बहुत दिक्कत हुई बाब जुद इसके इतने मेहनद करके तबाम कठिनाईयों को छेलते हुए लाल हरा जन्दा लेकरके बिहार के कोने कोने से बिहार के गरीब यहां पहुँचे है वो लाल जन्दा जो मास्तर जगदीश का लाम नरे स्राम का बूटन मुसायर का जन्दा है वो लाल जन्दा और बिहार के अंदर करपुरी जी का जैप्रकास जी का यह जो हरा जन्दा यह दोलों की एकता आज पूरा बिहार को बनल देगी दोलों की एकता हिंदुस्तान को बनल देगी इसी के साथ आप तवाव साथियों का बहुत बहुत शुक्रिया इंकलाब जिन्दाबाद महागडबंधन जिन्दाबाद